यस सर, आ रही है आवाज।
डिस्कशन कंटिन्यू करें?
Yes sir.
Yes.
Okay, last session में आप लोगों ने जो भी टास्क किया है लास्ट दो तीन क्लासेस में, वो सेशन आपका एफ एल एस एम से रिलेटेड था। मैंने आप लोग को बोला था कि सबनेटिंग आप टॉपिक स्टडी कर रहे हो, ओके,
Yes sir.
Subnetting आप टॉपिक स्टडी कर रहे हो, और सबनेटिंग के अंदर दो पोर्शन होते हैं। पहले कहते हैं हम उसे एफ एल एस एम और दूसरा जो ऑप्शन होता है उसे कहते हैं V L S M. F L S M का मतलब होता है फिक्स लेंथ सबनेट मास्क। तो अभी आप लोगों ने जो भी टास्क लास्ट सेशन में किया हुआ है वो एफ एल एस एम का पार्ट है। अब ये F L S M fix length subnet mask क्या है, देखो आप, जैसे फॉर एग्जांपल अगर जैसे आप लोग क्लास सी की सबनेटिंग कर रहे थे, ओके, क्ला, क्लास सी की सबनेटिंग है आपके पास 192, 168, ten dot ten dot zero, then ten dot thirty two, ten dot sixty four, ten dot कितना आएगा 96। एवरीवन, तो अगर आप इस सीरीज को देखो ध्यान से तो ये इसमें इंक्रीमेंट कितने का है, 32 का है, बोलो
Thirty two.
Yes sir, thirty two, thirty two bit.
32 का इंक्रीमेंट। अभी आप मुझे बोलोगे कि, अभी आप मुझे बताओगे कि, अ, 32 के पहले आता है 31, ये आपकी पहली नेटवर्क रेंज हो गई, इस रेंज में पहली आईपी, आईपी हो गई नेटवर्क एड्रेस आप बोलते हो, लास्ट आईपी को बोलते हो broadcast Address, right,
Right. Broadcast.
Right.
Broadcast address आप बोलते हो।
Right.
तो वैलिड आईपी आपकी 10.1 से लेके 10.30।
Thirty.
Thirty तक।
तो अगर आप लोग ध्यान से देखो तो यहाँ पे जो ब्लॉक साइज बन रहा है हर एक सबनेट के अंदर वो 30 का ब्लॉक साइज बन रहा है। इस, इस नेटवर्क में 30 आईपी है, फिर इस नेटवर्क में आप देखोगे 30 आईपी, इस नेटवर्क में 30 आईपी। तो यहाँ पे 30 का एक फिक्स लेंथ है, फिक्स नेटवर्क है। क्या है, 30 30 30 30। इसे कहते हैं F L S M, fix length subnet mask. अब V L S M की रिक्वायरमेंट कहाँ पे होती है, देखो जैसे मान लो मैं एक, मुझे एक, अ, नेटवर्क, नेटवर्क मिल गया, जैसे मेरे पास एक राउटर है आर वन, ठीक है, मैं उसको ऐसे बना लेता हूँ, वेट,
Okay.
मेरे पास यहाँ पे फॉर एग्जांपल तीन तीन फ्लोर है, आप कह सकते हो तीन फ्लोर है और हर एक फ्लोर पे आपने राउटर लगा के रखा हुआ है। तो या यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, राउटर का हर एक इंटरफेस अलग नेटवर्क में पार्टिसिपेट करता है। राउटर का हर इंटरफेस अलग नेटवर्क में पार्टिसिपेट करता है। तो यहाँ पे क्या है, मैंने तीन राउटर लिए हैं। ये है आपका आर वन, आर वन, ये आपका आर टू, ये आपका आर थ्री, आर थ्री। अब यहाँ पे वेट, मैंने कहा राउटर का हर एक नेटवर्क, हर एक इंटरफेस डिफरेंट नेटवर्क होता है। जैसे ये इंटरफेस आपका, ये अलग नेटवर्क जा रहा है, ये इंटरफेस जाके कनेक्ट हो गया है राउटर टू के इस इंटरफेस से। फिर राउटर टू का ये जो इंटरफेस है ये जाके कनेक्ट हो गया आर थ्री के इस इंटरफेस से। अब इंटरफेस का नंबर आप जब कॉन्फ़िगरेशन करोगे राउटर को तो मैं आपको दिखाऊंगा, बट यहाँ पे ध्यान दो, इस इंटरफेस का नंबर फॉर एग्जांपल ले लेते हैं फास्ट ईथरनेट जीरो स्लैश जीरो, इसका है फास्ट ईथरनेट जीरो स्लैश वन, ये इंटरफेस का नंबर होता है। नाउ यहाँ पे फास्ट ईथरनेट जीरो स्लैश टू ये कनेक्टेड है फास्ट ईथरनेट जीरो स्लैश टू से। ओके, ये जो आपका लैन पोर्शन है ये फास्ट ईथरनेट जीरो स्लैश वन, जीरो स्लैश वन ये इस राउटर का है। नाउ ये है आपका फास्ट ईथरनेट जीरो स्लैश वन। आपको इस पे फोकस नहीं करना है कि ये इंटरफेस का नंबर क्या है, ये हमारा फोकस नहीं है। आप इस बात पे फोकस करो कि ये आपका लैन नेटवर्क के अंदर चला गया, राउटर को राउटर से कनेक्ट करने के लिए आपने केबल लगा दी और ये कनेक्टिविटी आपकी राउटर से राउटर तक की है। यहाँ से अगेन राउटर से राउटर की कनेक्टिविटी है और ये आपके थर्ड फ्लोर का आर थ्री मतलब थर्ड फ्लोर हम ले लेते हैं, थर्ड फ्लोर का लैन नेटवर्क है। अब यहाँ आर टू, यहाँ पे भी आपका एक फ्लोर है, एग्जाम्पल लेते हैं, यहाँ पे भी आपका एक फ्लोर है, यहाँ पे लेते हैं एक नेटवर्क, एक नेटवर्क, ये आपका इंटरफेस फास्ट ईथरनेट जीरो स्लैश थ्री। अब यहाँ पे रिक्वायरमेंट क्या है, यहाँ पे रिक्वायरमेंट थोड़ी सी अलग है। जैसे मुझे चाहिए क्या, मुझे चाहिए, मुझे एक आईपी एड्रेस मिल गया one ninety two one sixty eight ten dot zero का नेटवर्क। अब मेरी रिक्वायरमेंट यहाँ पे क्या है कि इस लैन के साइड में मुझे सिर्फ पचास आईपी चाहिए, पचास कंप्यूटर वहाँ पे रखे हैं। इधर मुझे सिर्फ और सिर्फ दस आईपी चाहिए, टेन होस्ट, ये फिफ्टी होस्ट हैं आपके। इधर मुझे सिर्फ टेन होस्ट के लिए आईपी चाहिए, इधर सिर्फ दस कंप्यूटर ही लगे हैं। और इधर मेरे पास फॉर एग्जांपल ट्वेंटी फाइव होस्ट लगे हुए हैं।
और देखो राउटर को राउटर से कनेक्ट किया आपने तो एक आईपी यहाँ होती है और एक आईपी आपको यहाँ पे कॉन्फ़िगर करना होगा। तो टोटल ये आपका दो आईपी यहाँ पे हो गया, दो आईपी आपकी यहाँ पे हो गई। देन अगेन आर टू को आपने आर थ्री से कनेक्ट किया हुआ है, तो ये क्या है, एक नेटवर्क है। अब एक आईपी आप इस इंटरफेस पे दोगे, दूसरा आईपी आप इस इंटरफेस पे दोगे, तो टोटल आपको इस नेटवर्क में दो आईपी चाहिए। तो यहाँ पे रिक्वायरमेंट को अगर आप ध्यान से देखो तो रिक्वायरमेंट फिक्स नहीं है, रिक्वायरमेंट वेरी कर रही है, राइट। मुझे एक नेटवर्क में सिर्फ पचास होस्ट चाहिए, दूसरे नेटवर्क में सिर्फ मुझे पच्चीस होस्ट चाहिए, तीसरा नेटवर्क में आप डिवाइड करो, लेकिन तीसरे नेटवर्क में सिर्फ मुझे टेन होस्ट चाहिए। तो रिक्वायरमेंट क्या है आपकी, अलग अलग है। एक नेटवर्क आप ऐसा बनाओ जिसमें सिर्फ दो ही आईपी मुझे चाहिए। तो जरा आप सोचो, आप लोगों ने लास्ट सेशन में एफ एल एस एम किया था, fix length subnet mask. Fix length subnet mask में मैंने आपको अभी जस्ट बताया था, जैसे मान लो आपने टेन डॉट जीरो है, आपने ten dot thirty two, ten dot sixty four, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे थर्टी टू से पहले आपकी टेन डॉट थर्टी वन है, ये आपकी एक रेंज हो गई। First IP network, last IP broadcast, so dot one two thirty, ये इस ब्लॉक नेटवर्क में कितनी आईपी मिलेगी आपको, थर्टी वैलिड आईपी। अब जितने भी आपको ब्लॉक दिख रहे हैं सब में थर्टी आईपी आपको मिलेगी। इधर आप जाओगे थर्टी। बोलो मेरी बात समझ में आ रही Abhishek, Anjali,
Yes sir.
Yes sir.
Gaurav, Saraswat, Tarun?
Yes sir. Yes sir. Yes.
Yes sir yes sir yes sir.
तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये होती है कि फिक्स लेंथ सबनेट मास्क में अगर आप काम कर रहे हो तो जो वैल्यू है वो फिक्स रहती है, लेकिन अभी जो मेरी रिक्वायरमेंट मुझे मिली है उसमें वैल्यू फिक्स नहीं है। हर नेटवर्क में मुझे पचास पचास होस्ट नहीं जोड़ रहा है, मुझे अलग अलग की रिक्वायरमेंट है। ओके, अब आप वेट, अब मेरे पास एक आईपी है one ninety two one sixty eight ten dot, मुझे ये सी क्लास की आईपी दे दी गई। मुझसे कहा गया कि इसको नेटवर्क में तोड़ो, आप नेटवर्क में इसको ब्रेक करो, लेकिन देखो रिक्वायरमेंट सबकी अलग अलग है, तो ये रिक्वायरमेंट कंप्लीट होना चाहिए। सो इस तरह के सिनारियो में हम यूज करते हैं वीएलएसएम।
Variable length subnet mask. और ये आपकी सबनेटिंग और आईपी एड्रेसिंग टॉपिक कॉन्सेप्ट का लास्ट टॉपिक है। आज हम लोग सबनेटिंग खत्म करने वाले हैं। इसे कहते हैं वेरिएबल लेंथ सबनेट मास्क। तो देखो वीएलएसएम अगर आपको स्टार्ट करना है, अभी आपको धीरे धीरे समझ में आएगा कि वीएलएसएम की बेनिफिट क्या है। ओके, तो मेरे पास ये आईपी, मैंने आपसे कहा मेरे पास ये आईपी है one ninety two one sixty eight ten dot zero. तो अगर आपको वीएलएसएम स्टार्ट करना है तो वीएलएसएम का रूल ये कहता है कि आपको सबनेटिंग अगेन करनी है, लेकिन स्टार्ट करना है हाईएस्ट नंबर से। तो अभी आप लोगों ने ये एक टोपोलॉजी जो देखी है, अभी आप लोग, हम लोगों ने जो डिस्कशन किया, इस टोपोलॉजी में सबसे हाईएस्ट रिक्वायरमेंट कौन सी है? अनुपम,
सर पचास होस्ट।
तरुण, पचास, right?
Fifty host sir. Right.
Fifty.
शाश्वत, जो हाईएस्ट रिक्वायरमेंट है वो फिफ्टी होस्ट है।
Fifty. Fifty.
तो देखो स-, जब भी आप वीएलएसएम करोगे तो उस नेटवर्क में देखो जो सिनेरियो आपको मिलेगा उसमें देखो सबसे हाईएस्ट रिक्वायरमेंट क्या है। तो फिफ्टी आपने लिया और अगेन फिफ्टी की सबनेटिंग ही करनी है आपको, मैं आपको दिखाता हूँ। तो फिफ्टी लिया आपने, एक सौ अट्ठाईस नहीं होगा, चौंसठ नहीं, चौंसठ नहीं होगा, बत्तीस सोलह आठ चार क्या हो सकता है? बत्तीस सोलह कितना होगा?
Eight.
Sir ज्यादा हो रहा है तो।
फोर्टी एट, बत्तीस सोलह, बत्तीस सोलह आठ चार, वेट, चार दो एक, क्या मैं सही हूँ?
Right sir.
Right sir.
अब यहाँ से आप बिट काउंट, सबनेटिंग याद करो आप लोग, यहाँ से बिट काउंट करते हो तो आपकी मिलती है इंक्रीमेंट बिट। ये टोटल इंक्रीमेंट बिट आपकी कितनी है? इंक्रीमेंट बिट नहीं, आप बिट बोरो करते हो, सॉरी। तो यहाँ पे आपने बिट बोरो किया कितना? Six bit. Last on bit पे आप जाते हो और यहाँ से आपको मिल गया सिक्स बिट। आप होस्ट के लिए काम कर रहे हो तो आपको क्या करना है, नेट आपको ऑफ करना है नेटवर्क को। आपके पास मास्क क्या है? Two five five two five five two five five dot zero. तो आपके पास एट बिट ऑफ है और आपको सिर्फ सिक्स बिट ऑफ करना है। तो दो बिट क्या करना होगा आपको, ऑन करना होगा, ऑटोमेटिकली सिक्स बिट ऑफ हो जाएंगे। तो अब आपको मिलेगा आपका custom subnet mask. Custom subnet mask क्या है आपका? Two five five dot two five five dot two five five dot कितना होगा इसका? वन नाइन्टी टू। ये आपका क्या है? Custom subnet mask. तो ये तो स्टेप आपने पहले भी किया था, चलो इसे पहले कंप्लीट करते हैं। तो अब आपका नेटवर्क कैसे बनेगा? आपका नेटवर्क बनेगा one ninety two one sixty eight ten dot zero. Increment कितने का है, कोई बताएगा मुझे?
सिक्स बिट का सर।
ये आपका इस बिट की वैल्यू कितनी होती है?
Sixty four.
Sixty four. देखो आप one two four eight sixteen thirty two sixty four, तो आप सिक्सटीन को ऐड करते जाओ, ten dot sixty four, ten dot one twenty eight, ten dot one ninety two, ten dot two fifty six. तो ये वैलिड नहीं है, तो आपके पास चार नेटवर्क बनेंगे। अब इस नेटवर्क में आप आ जाओ, सिक्सटी फोर से पहले आता है सिक्सटी थ्री, तो ये आपका हो गया एक सबनेट। इस सबनेट में आपकी जो फर्स्ट आईपी है ये आपकी हो गई network, last IP broadcast address, तो आपकी वैलिड आईपी है, आपकी वैलिड आईपी है ten dot one two ten dot sixty two, ये आपकी क्या है, वैलिड आईपी।
Sixty two.
तो आपको क्या लगा, आपको लगा सिक्सटी टू आईपी है, पचास की रिक्वायरमेंट है, कंप्लीट हो सकता है। तो आपने यहाँ पे लिखा, आपने यहाँ पे लिखा क्या, one ninety two dot one sixty eight, आपने लिखा one ninety two dot one sixty eight dot ten dot ten dot one two sixty two, और स्लैश वैल्यू कितनी है, या तो आप पूरा मास्क लिख लो या स्लैश वैल्यू।
Yes sir.
तो ये आपकी आठ बिट की वैल्यू है, ये आठ बिट की वैल्यू है, ये आठ बिट की वैल्यू, और ये कितने बिट की वैल्यू है, दो बिट की, तो ये हो गया दो, ट्वेंटी फोर और टू ट्वेंटी सिक्स, तो यहाँ हो गया स्लैश ट्वेंटी सिक्स।
Twenty.
अब आपको क्या लगता है कि ये जो अगला सबनेट है, अगला सबनेट, अब वन ट्वेंटी एट से पहले क्या आता है, वन ट्वेंटी सेवन, तो ये आपकी पूरी रेंज है। इस रेंज में फर्स्ट आईपी आपकी हो गई नेटवर्क, लास्ट आईपी ब्रॉडकास्ट, तो आपकी वैलिड आईपी कहाँ से कहाँ तो हो गई, ten dot sixty five to ten dot one twenty six valid IP. तो आपके पास जो ये आईपी है, ये टोटल आईपी है sixty two, sixty two IP. लेकिन अब आपकी जो अगली, जो पहले तो हाईएस्ट रिक्वायरमेंट थी, उसके बाद नेक्स्ट हाईएस्ट रिक्वायरमेंट क्या है, ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे तो सिक्सटी टू है, सिर्फ मुझे पच्चीस चाहिए। चलो मान लो आपने इसको उठा के यहाँ दे दिया, ठीक है, अच्छी बात है। फिर अगले रेंज में से उठा के आपने यहाँ दे दिया, फिर अगले रेंज में से उठा के आपने यहाँ दे दिया। बट जरा सोचो कि यहाँ पे रिक्वायरमेंट सिर्फ दो आईपी की है और आपके पास जो ब्लॉक साइज का रेंज है वो सिक्सटी टू आईपी का है, तो आईपी की वेस्टेज है यहाँ पे, बोलो।
Yes.
Yes sir.
तो यहाँ पे यहाँ पे एक पॉइंट और आप क्लियर करो, आईपी की वेस्टेज को रोकने के लिए आप कॉन्सेप्ट यूज करते हो वीएलएसएम।
Yes sir.
तो हमने अभी क्या किया है, हम लोगों ने सबनेटिंग किया और ये सिक्स वन डॉट वन से लेके सिक्सटी टू आईपी को मैंने यहाँ पे रख दिया। अगली रेंज को मैं यहाँ पे यूज नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, मैं इसको हटा रहा हूँ, वेट। तो अगली रेंज मैं नहीं यूज कर रहा हूँ। अब मैं अगेन सबनेटिंग करने जा रहा हूँ। अब आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, मैं अगेन सबनेटिंग करने जा रहा हूँ, अगेन सबनेटिंग करने। तो मेरी नेक्स्ट रिक्वायरमेंट क्या है, ट्वेंटी फाइव। तो मैंने ट्वेंटी फाइव यहाँ पे लिया, ट्वेंटी फाइव यहाँ पे लिया और ट्वेंटी फाइव को मैंने बाइनरी में कन्वर्ट किया। एक सौ अट्ठाईस नहीं होगा, चौंसठ नहीं होगा, बत्तीस नहीं होगा, सोलह आठ कितना होगा, चार दो एक। क्या मैं सही हूँ?
ठीक है सर।
ओके, अब यहाँ से आप, आपको क्या मिलता है, बिट बोरो करने के लिए मिलता है। तो आपको मिल गया five bit, five bit. C class की आईपी है two five five two five five two five five dot zero. तो ज़ीरो को आप एट बिट में लिख लीजिए। फाइव बिट आपको ऑफ करने हैं तो आपने क्या किया, थ्री बिट को ऑन कर लिया। तो आपने थ्री बिट ऑन कर लिया। यहाँ पे आपको मिल गया आपका नया custom subnet mask two five five two five five two two four, sorry two five five two five five two five five two two four. ये आपका कस्टम सबनेट मास्क है। और आपको यहाँ से क्या मिलता है, इंक्रीमेंट बिट। और इंक्रीमेंट बिट की वैल्यू क्या है आपकी, थर्टी टू।
Yes sir.
अब आपका नेटवर्क कैसे बनेगा आप उस पर ध्यान दो। अब आपका नेटवर्क कैसे बनेगा, आपने लिखा क्या, one ninety two dot one sixty eight dot ten dot zero, ten dot thirty two, ten dot sixty four, right, ten dot ten dot ninety six, ten dot one twenty eight. आप ऐड करते जाओगे ऐसे। अब आप ध्यान दो, इसके जस्ट पहले की आईपी क्या है आपकी, टेन डॉट थर्टी वन। ये आपका रेंज हो गया। इस रेंज में first IP network address, last IP आपकी हो गई ब्रॉडकास्ट एड्रेस। तो वैलिड आईपी आप मुझे बोलोगे टेन डॉट वन से टेन डॉट थर्टी है, राइट।
Thirty. Right sir.
अब यहाँ पे आपको बस ध्यान देना, बस यहीं पे ध्यान देना है आपको। अब आप ध्यान देखो कि टेन डॉट वन से टेन डॉट थर्टी, ये आईपी के रेंज उठा के मैं यहाँ पे रख सकता हूँ। मान लो मैंने रख लिया, ठीक है, one ninety two, one ninety two, one sixty eight, ten dot one two, ten dot thirty, और लेकिन इसका स्लैश और इसका मास्क अलग है। आठ बिट है ये, आठ बिट है, आठ बिट है और ये तीन बिट, कितना हो गया? Twenty seven, slash twenty seven की तरह लिख लीजिए आप, नो प्रॉब्लम। अब आप यहाँ पे ध्यान दो, टेन डॉट वन यहाँ भी है अनुपम, और टेन डॉट वन तो यहाँ पे भी दिख रहा है, राइट? बोलो,
Yes sir, yes sir.
हम्म
अगर यहाँ से बैठा कोई बंदा अपने कंप्यूटर से टेन डॉट वन को एक्सेस करना चाहता है तो, तो थोड़ी देर के लिए कॉम्प्लेक्सिटी तो हो गई ना कि कौन सा ten dot one,
Right sir.
बोलो,
Yes sir.
थोड़ी देर की कंफ्यूजन हो गई।
Yes sir.
तो यहाँ पे बस यही ट्रिक है।
हम्म हम्म।
क्या करते हैं कि देखो ये रेंज आपने यूज यहाँ से लेके, अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ से लेके यहाँ तक आपने यूज कर लिया है। आपके पास, आपके पास क्लास सी की आईपी है।
Right. Right.
क्लास सी में आपको पता है मैक्सिमम कंप्यूटर, अगर ये नेटवर्क आप लेके चल रहे हो, मैक्सिमम कंप्यूटर आप जोड़ते हो two hundred Fifty four.
Two five five. Right.
तो सारी ये जितना आप सब सबनेटिंग में तोड़ रहे हो ना, ये सारे के सारे इसी टू फिफ्टी फोर के अंदर ही आएँगे। अब उन्हीं को आपको अरेंज करना है। तो देखो मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, यहाँ से यहाँ तक की रेंज को आप यूज कर चुके हो। तो सिक्सटी फोर के मैं आगे का यूज कर रहा हूँ। नाइन्टी सिक्स के पहले क्या आता है? नाइन्टी सिक्स के पहले आता है ninety five, ten dot ninety five.
Ninety five. Ninety five.
तो ये आपकी हो गई रेंज। इस रेंज में first IP network address, last IP broadcast address. तो वैलिड आईपी हो गई ten dot sixty five, Ten dot
Three five. Ninety four.
Ninety four.
ninety four. तो ये आपकी वैलिड आईपी है। अगर आप ध्यान से देखो तो अगर नंबर ऑफ होस्ट निकालने का फॉर्मूला आप अगर आपको याद हो तो टू की power N minus two, N का मतलब होता है ऑफ बिट। कितने ऑफ बिट है? पाँच। टू की पावर फाइव माइनस टू यानी थर्टी टू माइनस टू यानी कितना होगा? तीस। और मुझे चाहिए कितने?
Twenty five.
Twenty Five.
Twenty five.
तो ये रेंज मैं उठा के यहाँ पे रख सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पे रखा one ninety two dot one sixty eight dot ten dot ten dot
Twenty four.
sixty five to ninety four. Slash value कितनी है मेरी?
Four.
Twenty seven.
Clear everyone?
Yes sir.
Yes sir.
अब मैं अब मैं अगली रेंज से उठा के नहीं दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे टेन की रिक्वायरमेंट है, थर्टी का मुझे मेरे पास ब्लॉक साइज है, लेकिन मैं और आईपी की वेस्टेज को रोकना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अगेन सबनेटिंग कर रहा हूँ। वेट, दिमाग के दही बड़े हो रहे हैं सबके?
अरे हाँ सर।
अरे।
हम्म,
एफ एल एस एम भी ठीक था इसमें तो।
अगर दिमाग के दही बड़े हो रहे हैं तो होने दीजिएगा, ठीक है। ओके, नाउ अब आते हैं टेन के लिए, ठीक है। अंजनी, आपको मेरी आवाज़ आ रही है?
Yes sir.
आपको यहाँ तक कोई डाउट है?
अभी तो नहीं है सर।
ओके, नाउ सो अगेन मैं टेन के लिए क्या कर रहा हूँ, सबनेटिंग कर रहा हूँ। टेन आपने लिया यहाँ पे, टेन को आपने कन्वर्ट किया बाइनरी में। एक सौ अट्ठाईस नहीं होगा, चौंसठ नहीं होगा, बत्तीस नहीं होगा, सोलह नहीं होगा, आठ चार दो एक। तो अब आपकी, आपने कितने बिट बोरो कर लिए? Four bit.
Four bit.
So two five five, two five five, two five five, चार बिट आपको ऑन करने हैं, चार बिट आपको ऑफ करने हैं। अब तो आपको प्रैक्टिस हो जाएगी। सो आपको मिल गया custom subnet mask two five five, two five five, two forty. ये आपका कस्टम सबनेट मास्क है। और आपकी जो इंक्रीमेंट बिट है उसकी वैल्यू कितनी है? सिक्सटीन। तो आपका नेटवर्क कैसे बनेगा मैं उसे यहाँ लिख देता हूँ। आपका नेटवर्क बनेगा one ninety two dot one sixty eight ten dot zero ten dot sixteen. आप प्लीज़ माइक को माइक को म्यूट कर लीजिए Gaurav, Abhishek. Ten dot thirty two, ten dot forty eight, ऐसे करते करते आप कहाँ तक जाएंगे? टेन डॉट नाइन्टी सिक्स तक। देन आप ऐड करिए टेन डॉट, आप सिक्सटीन को ऐड करेंगे, one one two I think आएगा। क्या मैं सही हूँ? नहीं, आई थिंक यहाँ पे आप सिक्सटीन को ऐड करोगे ना, नाइन्टी सिक्स, और अगर मैं सिक्सटीन ऐड करूँ तो यहाँ पे दो हुआ, हाँ ठीक तो था मैं, वन वन टू।
एवरीवन। तो अब आप अब आप ध्यान से देखो कि यहाँ तक आप यूज कर चुके हो, यहाँ तक का जो आईपी का रेंज है वो आपने यहाँ यूज किया है और यहाँ यूज कर लिया, तो मैं उसके आगे की आईपी यूज कर रहा हूँ।
Right.
सो वन वन टू से पहले आता है ट्रिपल वन, तो ये आपकी हो गई रेंज, ये आपकी रेंज हो गई।
Triple one.
इस रेंज में फर्स्ट आईपी आपका हो गया network address, last IP broadcast address.
Network address.
तो आपकी वैलिड आईपी हो गई ten dot ninety seven ten dot one one zero.
Ninety seven two zero.
तो आपने ये आईपी यहाँ पे लिख दिया one ninety two dot one sixty eight dot ten dot ninety seven ninety seven two one one zero slash slash कितना आएगा एट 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 और ये फोर कितना आएगा twenty four and four twenty eight.
Twenty eight sir. Twenty plus twenty eight eight.
तो देखो अब आप अगले सबनेट से उठा के यहाँ पे दे सकते हो क्योंकि दो की रिक्वायरमेंट है और ब्लॉक साइज कितने का बनेगा। अगर आप नंबर ऑफ होस्ट निकाल के वेरीफाई करना चाहते हो तो टू टू की पावर फोर ऑफ बिट कितने हैं फोर, फोर माइनस टू, तो आपका हो गया कितना ये सिक्सटीन माइनस टू कितना आएगा फोर्टीन।
Fourteen.
तो आप यहाँ पे दे सकते हो, लेकिन एक काम करते हैं, हम लोग कंजूस हैं तो फिर से सबनेटिंग करते हैं, आईपी की वेस्टेज को रोकते हैं, ठीक है। वेट, तो मैं दो आईपी के लिए अगेन सबनेटिंग कर रहा हूँ। नाउ सो एक सौ अट्ठाईस नहीं होगा, चौंसठ नहीं होगा, बत्तीस नहीं होगा, सोलह नहीं होगा, आठ नहीं होगा, चार नहीं होगा, दो एक। तो आपकी जो आपकी आपने जो बिट बोरो की है वो है दो। Two five five dot two five five dot two five five. Six bit आपको ऑफ ऑन करना होगा और दो बिट आपको ऑफ करने होंगे। तो आपके पास कस्टम सबनेट मास्क क्या मिलेगा two five five two five five और ये कितना होगा टू फिफ्टी टू। आपकी इंक्रीमेंट बिट की वैल्यू कितनी है वन टू फोर। तो देखिए आपकी आईपी कैसे बनेगी, अब ध्यान दीजिए।
So one ninety two dot one sixty eight dot ten dot zero, ten dot four, ten dot eight, ऐसे करते करते आप कहाँ तक पहुँचोगे? Ten dot ninety six, ten dot hundred ले लो आप, ten dot one zero four, ten dot one zero eight, ten dot one one two, then ten dot one one six. So अब आप यहाँ पे ध्यान ध्यान से देखो कि यहाँ तक की रेंज आपने यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे यूज़ कर लिया है। Today my network is very bad. Okay Anupam, आपको मेरी आवाज़ आ रही है अनुपम? अब आप मोबाइल से आप मोबाइल से कनेक्टेड है क्या आप?
हाँ जी सर, आ रही है सर। कभी कभी नेटवर्क से बीच बीच में आपकी वॉइस नहीं आती है सर।
कोई बात नहीं, मोबाइल से कनेक्टेड है क्या आप?
हाँ जी। हाँ जी सर, आज मोबाइल से कनेक्ट है सर, घर पे आए हुए हैं सर।
Okay okay, no no problem, no problem.
नेट बहुत बेकार चल रहा है।
Okay चलिए देखते हैं यहाँ पे। तो यहाँ यहाँ क्या है आपका, यहाँ तक की रेंज, मेरा पॉइंट है यहाँ तक की रेंज आपने यहाँ, यहाँ पे और यहाँ पे यूज कर लिया। तो मैं इसके आगे आ रहा हूँ, टेन डॉट, ध्यान से देखिए, इसके जस्ट पहले की आईपी क्या होगी, one one five, one one five, one one five आपकी रेंज होगी।
Double one five. Five.
पहली आईपी ये हो गई नेटवर्क, दूसरी ब्रॉडकास्ट। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे आप लोग तो आपको एक्चुअल में दो ही आईपी मिल रही है, one one three, one one four.
Four.
कोई भी आईपी की वेस्टेज नहीं है, सिर्फ दो आईपी मिल रही है। सो वन वन थ्री आप यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर दीजिए और वन वन फोर यहाँ पे। अब इसके अगला जो रेंज है कौन सा, ten dot one twenty, one twenty. अब इसको इस जस्ट इसके पहले की आईपी क्या होगी, ten dot one one nine, ये रेंज हो गया। ये आपकी नेटवर्क, ये आपकी ब्रॉडकास्ट। सो वैलिड आईपी है ten dot one one seven to ten dot one one eight.
Double one seven.
तो वन वन सेवन आप यहाँ पे दे दीजिए, वन वन एट आप यहाँ पे दे दीजिए, और ये है आपकी कंप्लीट वीएलएसएम।
Eight.
क्लियर है?
क्लियर है सर।
बाकी लोगों को क्लियर है? अभिषेक,
Yes sir.
Yes sir.
Subnetting, subnetting आपको प्रॉब्लम खड़ी कर सकती है अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किया है तो। तो अब आपने टॉपिक जो आज फिनिश किया है वो फिनिश किया है आईपी एड्रेसिंग का, उसी को हम लेके आगे चलते आ रहे थे। आईपी एड्रेस का जो टॉपिक था आपका वो आपने कंप्लीट किया। तो पहली टॉपिक हमारी क्या थी, इंटर नेटवर्किंग डिवाइस। दूसरी टॉपिक, पहला हमारा क्या था, इंटर नेटवर्किंग डिवाइस जो हम लोगों ने स्टडी किया था।
Inter networking device के नाम से टॉपिक था हमारा। Then IP addressing. Okay, वैसे तो नेक्स्ट टॉपिक हम लोग को स्टडी करना चाहिए ओएसआई मॉडल। ओके, बट अभी आप लोगों ने यहाँ से यहाँ तक पिछले सात आठ दिनों में बहुत सारी थ्योरी स्टडी कर ली, राइट? क्यों
राइट सर।
क्यों?
Sir.
बहुत सारी, बहुत सारी स्टोरी हमने स्टडी कर ली।
Yes sir.
तो एक काम करते हैं, ओएसआई मॉडल से पहले कल हम लोग राउटर पे कॉन्फ़िगरेशन थोड़ा प्रैक्टिकल करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है? तो कल ओएसआई मॉडल नहीं करेंगे, कल पहले चलते हैं basic command, basic command on Cisco router, ठीक है?
ठीक है सर। Okay sir.
Okay.
On router. तो कल का टॉपिक हम राउटर पे कॉन्फ़िगरेशन, जो बेसिक कॉन्फ़िगरेशन से स्टार्ट करते हैं उस पे बात करेंगे, ठीक है? टॉपिक आज मैं स्टार्ट नहीं कर रहा हूँ, ये टॉपिक हम लोग कल से स्टार्ट करते हैं, ठीक है?
ठीक है sir.
Everyone,
Okay sir.
Last session की रिकॉर्डिंग क्या सबको मिल गई है?
यस सर, मिल गई है।
ओके, आईपी एड्रेसिंग की आप प्रैक्टिस करिए आप लोग, अगर कोई कंफ्यूजन होगी, कोई क्वेश्चन होगा तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, या ग्रुप में भी आप लोग आपस में डिस्कशन कर सकते हैं।
मिल गई।
ओके, कल
Yes sir.
Okay sir.
टॉपिक स्टार्ट करते हैं, new topic. Okay guys, bye everyone, take care guys, good night.
Okay bye sir.
Night everyone, bye bye.